Hello student, welcome to my channel once again. बच्चों, सुबह से एक मैसेज बहुत सारे न्यूज़पेपर में लगातार आया जा रहा है और उस मैसेज के ऊपर तीन तीन चार चार वीडियोस हर यूट्यूबर बना भी रहा है। मैंने भी सोचा सुबह के टाइम कि मैंने कहा चलिए एक वीडियो बना देते हैं, पर पता नहीं क्यों मेरा मन नहीं करता इस तरह की वीडियो बार बार बनाने को। दूसरी बात, मेरे पास टाइम भी नहीं है, थोड़ा सा मैं ऑनलाइन क्लासेस देता हूँ, ज़्यादा लेता हूँ, तो मेरे पास टाइम इतना हो नहीं पाता। पर जो एक मैसेज है वो ये था कि बहुत जल्दी डिसीजन आने वाला है, सरकार डिसीजन ले चुकी है, कोर्ट में डिसाइड हो जाएगा, CBSE के पेपर कैंसिल हो जाएंगे, सरकार इंप्लीमेंट करेगी ugs यानी कि uniform grading system. अब ये uniform grading system क्या होता है? देखिए, इसके अकॉर्डिंग जो होगा वो ये होगा कि सब बच्चों को प्रमोट कर दिया जाएगा, ठीक है, और internal assessment पे सबको नंबर दे दिए जाएंगे। पर मुझे आप एक बात बताइए, क्या इस तरह की वीडियोस देखकर, क्या इस तरह के न्यूज़ पढ़कर आप सुबह से बच्चे बच्चा लोग, आप लोग सुबह से इन चीज़ों को देख रहे होंगे और मुझे पूरी उम्मीद है आपने कम से कम 20-25 वीडियोस देख ली होंगी इसके ऊपर, लेकिन क्या आपको दिल से शांति पड़ी? सच सच बताना, बिल्कुल दिल से शांति पड़ी या नहीं पड़ी? क्या Exam cancel हुए? क्या आपको पता चला कि uniform grading system apply हो गया? क्या आपका मेंटल लेवल शांत हुआ? आप और कंफ्यूज हो गए, आप और ज़्यादा तड़प गए। अब आप लोगों को रात को नींद भी नहीं आएगी। आप सोचेंगे कि यार उसने तो ये बताया था मेरे को, उसका मैंने चैनल देखा तो उसने मेरे को ये बताया, मैंने वहाँ पर वो न्यूज़पेपर पढ़ा तो उसने मेरे को ये बताया, मैं तो कंफ्यूज हो गया कि सिस्टम क्या होगा क्या नहीं होगा, कैंसिल होगा क्या नहीं होगा। सिर्फ इतना पता चला है कि uniform grading system apply हो सकता है, ठीक है, सब बच्चे प्रमोट हो सकते हैं, internal assessment के अकॉर्डिंग उनका रिजल्ट निकाला जा सकता है, सबको एक जैसे नंबर देकर आगे कर सकते हैं ताकि बच्चे हायर स्टडीज़ के लिए कॉलेजों में एडमिशन ले सकें, ठीक है। बट ये सिर्फ एक, आप ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ एक बात है जो अंदर से निकल कर आई है, पर अभी भी कंफर्म कुछ नहीं हुआ। रिजल्ट 23 को आना था, 23 को ही आएगा। फालतू की मैं वीडियो इसके ऊपर 3-4 वीडियो बना दूं अलग अलग बात को लेकर, तो उससे क्या फ़ायदा। झूठ बोलने से, झूठ को क्रिएट करने से और आपके लिए एक वीडियो डालने से मुझे बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। पर हाँ, मुझे लगता है कि आप लोगों को ना ये सब चीज़ें पसंद हैं कि कोई आपको तड़फाए, तो कोई आपको झूठ बोले, कोई आपको फालतू की बातें बताए कि ये होने वाला है, ऐसे होने वाला है, तो शायद आपको मज़ा आता है। तभी आप लोग उन चैनलों को बहुत जल्दी सब्सक्राइब करते हैं। दोस्तों, मेरे भी सब्सक्राइबर बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छी तरह से बढ़ रहे हैं और आप लोगों का साथ है तो बढ़ते भी रहेंगे। तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, आपका सब्सक्रिप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और रही बात आपके रिजल्ट आने की या रही बात आपके साथ क्या होने वाला है, तो बच्चों वो आपको 23 जून को ही पता चल पाएगा। पेपर आपके बच्चों कैंसिल ही होंगे, ये बात मैं आपको बहुत पहले बता चुका हूँ। ऊपर आई का बटन है, आप लोग देख लीजिएगा। पर जो भी कुछ है ना, वो कल 23 जून को ही डिसीजन आएगा। उससे पहले किसी भी तरह की वीडियो देखने से, परेशान होने से क्या फ़ायदा। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कल जो भी डिसीजन आएगा मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा।
और हो सकता है मैं थोड़ा लेट हो जाऊं, हो सकता है मैं जल्दी ले आऊं, लेकिन जो एक डिसीजन आएगा ना उस पर वीडियो बनाने का हर यूट्यूबर का अधिकार होता है। तो कोई भी अगर आपसे ये कहे कि इसने मेरा कंटेंट चुरा लिया, तो प्लीज़ उसकी बात को ज़्यादा सुनने की ज़रूरत नहीं है। जो न्यूज़ आती है ना, सबका उस पर पूरा अधिकार होता है। कोई यूट्यूबर पहले उस पर वीडियो बनाता है, कोई यूट्यूबर उस पर बाद में वीडियो बनाता है। तो ये तो कहना बेवकूफ़ी वाली बात है कि उसने मेरा कंटेंट चुराया, उसने मेरा कंटेंट चुराया। सिर्फ और सिर्फ way of presentation, way of communication, ठीक है, आप उस चीज़ को कैसे प्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे उस चीज़ को एडिट कर रहे हैं, कैसे अपनी बात को बोल रहे हैं, that is the only way. Content, news सबकी सेम ही होती है। कोई बहुत ही यूनिक कंटेंट जो अलग ही दुनिया से हट गया है, अगर कोई बना रहा है और आप उसको कॉपी कर रहे हैं, तब तो हाँ आप उसको कॉपी कर रहे हैं, लेकिन कोई न्यूज़ कैसे आप कॉपी कर सकते हैं? तो बच्चों, जो कल न्यूज़ आएगी उसके ऊपर मैं आपको वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, प्लीज़ मेरी वीडियो देखना ज़रूर। Thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।